नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे class 8 resource के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में MCQs भी होने वाले हैं, वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस भी होंगे, शॉर्ट भी होंगे, लॉन्ग भी होंगे, हर तरीके के क्वेश्चंस होंगे। तो बहुत एंड तक आप लोग पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है which one of the following does not make a substance a resource. तो कौन इनमें से कौन सी ऐसी चीज़ है जो सब्सटेंस को एक Resource नहीं बनाता है? ठीक है, तो Resource यूटिलिटी बनाता है, वैल्यू और क्वांटिटी, इन दोनों में से आपको बताना है कौन Resource नहीं बनाएगा किसी सब्सटेंस को। ठीक है, तो देखिए यूटिलिटी तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, इसके बाद वैल्यू जो है वो भी ज़रूरी होती है, ठीक है, किसी भी सब्सटेंस को Resource बनने के लिए। लेकिन जो क्वांटिटी है, ज़रूरी नहीं है कि क्वांटिटी किसी सब्सटेंस को Resource बना दे। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 में देखिए क्या कहा गया है, which one of the following is a human made resource. तो आपको बताना है इनमें से ह्यूमन मेड Resource कौन सा होगा। तो देखिए स्प्रिंग वाटर जो है ये ह्यूमन मेड Resource नहीं है, ये तो नेचुरल Resource है। ट्रॉपिकल फॉरेस्ट भी नेचुरल Resource है, इसमें ह्यूमन मेड क्या है जो इंसान ने बनाया वो है medicine to treat cancer. Next पे आएंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसका देखेंगे। थर्ड में कहा गया कंप्लीट द स्टेटमेंट, आपको इस स्टेटमेंट को कंप्लीट करना है। बायोटिक Resources आर, अब देखिए बायोटिक नाम से पता चल रहा है बायोटिक Resources वो Resource होते हैं जो किससे डिराइव किए जाते हैं, लिविंग बीइंग से डिराइव किए जाते हैं। ठीक है, तो इसमें ए ऑप्शन जो होगा that will be the correct answer. ठीक है, और एबायोटिक क्या होते हैं, एबायोटिक वो होते हैं जो नॉन लिविंग थिंग से डिराइव किए जाते हैं। अब वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस पे आते हैं। वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस में पहला क्वेश्चन कहा गया what is the condition for a substance to be a resource. तो देखिए कोई भी सब्सटेंस है वो Resource कब बन सकता है, जब उसकी कुछ ना कुछ क्या होनी चाहिए, यूटिलिटी। तो इसका आंसर दिया गया है a substance need to have some utility. तो अगर कोई भी सब्सटेंस है उसकी कुछ ना कुछ यूटिलिटी है, ठीक है, जैसे वाटर है तो वाटर की कई सारी यूटिलिटीज़ हैं, ठीक है, लाइफ है ही नहीं वाटर के बिना, तो इसलिए वाटर क्या है, एक Resource है। तो हर वो चीज़ Resource होती है जिसकी कुछ ना कुछ यूटिलिटी होती है। अब यूटिलिटी का मतलब पूछा गया what is the meaning of word utility. If a substance can be used in any way it is said to be have a utility. मतलब कोई भी सब्सटेंस अगर है, ठीक है, उसको किसी भी तरीके से किसी भी काम के लिए यूज़ किया जा सकता है, तो वो क्या है, वो एक यूटिलिटी है। ठीक है, तो यूटिलिटी का मतलब यही होता है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 3 में देखिए थर्ड क्या कह रहा है, what is the name given to the type of resource that have limited stock. तो देखिए ऐसे Resource जिनका स्टॉक लिमिटेड है, जो एक टाइम के बाद ख़त्म हो जाएंगे, तो ऐसे Resource को कहा जाता है नॉन रिन्यूएबल Resource. और नॉन रिन्यूएबल Resource में एग्जांपल आ जाएगा जैसे कोल है, ठीक है, पेट्रोल है या पेट्रोलियम है, तो ये सब के सब क्या है, ये सब के सब आप देखेंगे तो ये लिमिटेड या नॉन रिन्यूएबल Resources हैं। नेक्स्ट पे आएंगे क्वेश्चन नंबर 4। देखिए फोर्थ में क्या कहा गया, फोर्थ कह रहा है how are resources classified according to their distribution. तो डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से जो Resources हैं वो कैसे डिवाइडेड हैं, तो Resource डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से अगर देखेंगे तो Resource दो पार्ट में डिवाइडेड हैं, यूबिकिटियस Resource हैं, ठीक है, यूबिकिटियस Resource हैं और साथ ही साथ लोकलाइज्ड हैं। यूबिकिटस वो Resource होते हैं जो हर जगह पाए जाते हैं, जैसे एयर है हर जगह पाई जा रही है तो यूबिकिटस Resource हो जाएगा। और लोकलाइज्ड Resource वो होते हैं जो किसी पर्टिकुलर एरिया में, किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पे, किसी पर्टिकुलर कंडीशन में ही पाए जाएंगे, हर जगह नहीं पाए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आते हैं थर्ड क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है name the three examples of abiotic resource. तो एबायोटिक Resource वो है जो किससे आया, नॉन लिविंग थिंग से आया, मतलब जो नॉन लिविंग है एक तरीके से। तो नॉन लिविंग एयर भी है, नॉन लिविंग लैंड भी है, नॉन लिविंग सॉइल भी है। तो इसमें तीनों तीनों जो हैं ये क्या है, एबायोटिक Resource के एग्जाम्पल हो जाएंगे। नेक्स्ट पे आएंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए सिक्स क्या कह रहा है वो, how are human made resources different from natural resources. तो देखिए ह्यूमन मेड Resource जो हैं वो नेचुरल Resource से डिफरेंट कैसे हैं। तो देखिए ह्यूमन मेड Resource वो Resources हैं जो ह्यूमन ने बनाए हैं। जैसे पेन की बात अगर करें तो पेन क्या है, पेन एक Resource है, लेकिन किसने बनाया, ह्यूमन बींग ने बनाया। तो ये किस में आ जाएगा, human being, human made resource में आ जाएगा। लेकिन नेचुरल Resource वो होते हैं जो नेचर हम लोग को प्रोवाइड करता है। जैसे एयर है तो एयर ह्यूमन बींग नहीं बना सकता, वाटर है वाटर ह्यूमन बींग नहीं बना सकता। ये सब कहाँ से आते हैं, नेचर से हम लोग को मिलते हैं। तो ये सब कैसे Resources हैं, नेचुरल Resources हैं। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए सेवन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, सेवन्थ क्वेश्चन में कहा गया what is human resource development. अब देखिए ह्यूमन Resource एच आर डी इसको कहते हैं, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि ह्यूमन Resource डेवलपमेंट होता क्या है। तो ह्यूमन जो ह्यूमन बींग्स हैं उनकी स्किल्स को डेवलप करना जिससे कोई भी सब्सटेंस और ज़्यादा यूज़फुल बनाया जा सके, ठीक है, कोई भी सब्सटेंस बहुत ज़्यादा यूज़फुल बनाया जा सके या ह्यूमन बींग्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल बनाए जा सकें, तो इसको कहते हैं ह्यूमन Resource डेवलपमेंट। मतलब जो ह्यूमन है उसको क्या करना, डेवलप करना, ये होता है क्या, ह्यूमन Resource डेवलपमेंट। अब ह्यूमन का क्या डेवलप करेंगे, तो ह्यूमन की आप स्किल्स डेवलप करेंगे, उसके अंदर टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, उसको एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे, तो ये सब चीज़ें क्या करती हैं, एक ह्यूमन को ज़्यादा यूज़फुल बनाती हैं। Why are resources distributed unequally over the earth. तो अर्थ पे आपको बताना है जो Resources हैं वो अनइक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड क्यों है। अब अनइक्वली का मतलब जैसे ये है, जैसे मान लीजिए मिनरल्स की बात करी जाए तो मिनरल्स हर जगह बराबर के नहीं पाए जाते, कुछ जगह कम पाए जाते हैं, कुछ जगह ज़्यादा पाए जाते हैं। इस तरीके से जितने भी Resources हैं वो ज़्यादातर Resources क्या हैं, अनइक्वली डिवाइडेड है अर्थ में, ठीक है। ऐसा इसलिए है क्योंकि फिजिकल जो नेचर है, ठीक है, वो डिसाइड करता है कि कौन से Resource कहाँ पर किस मात्रा में प्रेजेंट होंगे। अब फिजिकल फैक्टर्स में कौन-कौन सी चीज़ें डिसाइड करती हैं प्रेजेंस ऑफ Resources को, तो टेरेन मतलब उस जगह का क्लाइमेट कैसा है, उस जगह का इन्वायरमेंट कैसा है, उस जगह की हाइट क्या है सी लेवल से, तो ये सब चीज़ें जो हैं वो डिसाइड करती हैं कि कौन से मिनरल्स या कौन से Resources वहाँ पर होंगे। अब क्योंकि हर जगह का क्लाइमेट तो सेम है नहीं, हर जगह की हाइट तो सेम है नहीं सी लेवल से, ठीक है, हर जगह का टेम्परेचर तो सेम रहता नहीं है, तो कहीं ना कहीं इसी सब फैक्टर्स की वजह से जो Resources हैं वो डिफरेंट डिफरेंट जगह पे अलग-अलग तरीके से पाए जाते हैं, इसीलिए उनका एक प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है।
नेक्स्ट में कहा गया what is resource development. अभी हम लोग ने देखा था ह्यूमन Resource डेवलपमेंट, अब कहा गया है बताइए Resource डेवलपमेंट क्या होता है। तो Resource डेवलपमेंट का मतलब होता है resources is the method of utilising our intelligence, मतलब हम लोग अपने इंटेलिजेंस को यूटिलाइज़ करें और उसको यूटिलाइज़ करके जो क्वालिटी है Resource की, यूजेबिलिटी है Resource की और यूटिलिटी है Resource की, उसको क्या कर दें, इम्प्रूव कर दें। ठीक है, तो मतलब हम लोग अपना इंटेलिजेंस यूज़ करके अगर किसी भी सब्सटेंस की क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं, उसकी यूटिलिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं, तो उस प्रोसेस को कहा जाता है Resource डेवलपमेंट। ठीक है, तो अगले क्वेश्चन में पूछा गया है why are human resource important. तो ह्यूमन Resource इंपॉर्टेंट क्यों है, तो इसके पीछे बहुत सारी रीजंस हैं। इसमें कहा गया है because they have an intelligent mind. तो आप लोग को पता है ह्यूमन बीइंग के पास एक बहुत ही इंटेलिजेंट माइंड है, जिसकी वजह से वो क्या कर सकता है, किसी भी Resource को बहुत ज़्यादा डेवलप कर सकता है, उसकी यूटिलिटी को बढ़ा सकता है। तो ये सब काम कौन करेगा, ह्यूमन बीइंग ही तो करेगा। तो इसलिए ह्यूमन Resource बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर मान लीजिए ह्यूमन Resource ह्यूमन ना होते तो क्या होता, कई सारे सब्सटेंस ऐसे होते जो आज भी Resource ना बने होते। जैसे फॉर एग्जांपल आपको एक एग्जांपल दें, यूरेनियम जो है, ठीक है, यूरेनियम से आज बहुत सारे काम किए जाते हैं, बहुत सारी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करी जाती है। अगर मान लीजिए ह्यूमन बीइंग को बहुत ज़्यादा डेवलप ना किया गया होता, टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा ह्यूमन बीइंग ना बढ़ाता, तो क्या हम लोग यूरेनियम के बारे में कोई जान पाते? तो आंसर है नहीं जान पाते। इसीलिए ह्यूमन Resource बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब ये होता है कि किसी भी Resource को हम लोग कैसे यूज़ करें, एक बैलेंस्ड वे में यूज़ करें। अब बैलेंस्ड वे का मतलब ये है कि वो हम लोग की नीड्स को सेटिस्फाई तो कर दे, लेकिन उसको साथ ही साथ कंजर्व भी करा रहे फ्यूचर के लिए। ठीक है, तो मतलब हम लोग की नीड्स को सेटिस्फाई कर दे और साथ ही साथ जो फ्यूचर है वो फ्यूचर जनरेशन के लिए भी वो कंजर्व करके रखे। तो ऐसे ऐसे डेवलपमेंट को हम लोग कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट। नेक्स्ट पे आते हैं शॉर्ट आंसर्स में। देखिए सबसे पहला जो शॉर्ट आंसर है उसमें डिफरेंस बोला गया है पोटेंशियल और एक्चुअल Resource का। ठीक है, तो पोटेंशियल Resource क्या होते हैं, एक्चुअल Resource क्या होते हैं, उनमें आपको डिफरेंस जानना है। तो पोटेंशियल Resource नाम से पता चल रहा है, पोटेंशियल जो Resources हैं ये अभी यूज़ नहीं किए जा रहे हैं, मतलब करंट सिचुएशन में, करंट टाइम में उसको यूज़ नहीं किया जा रहा है, तो ऐसे Resource को कहेंगे पोटेंशियल Resource. एक्चुअल Resource क्या है, जो इस समय या करंट टाइम पे जिसको यूज़ किया जा रहा है तो उनको कहते हैं हम लोग एक्चुअल Resource. पोटेंशियल Resource में दूसरी चीज़ क्या कही गई है, resource can prove useful and become an actual resource. देखिए पोटेंशियल Resource जो है, ठीक है, ये खुद को यूज़फुल कर सकता है और ये एक एक्चुअल Resource बन सकता है। क्यों? क्योंकि पोटेंशियल Resource के अंदर वो पावर है कि वो यूज़फुल हो सकता है, ठीक है, और उसको फ्यूचर में कभी ना कभी यूज़ किया जा सकता है। एक्चुअल Resource क्या होता है, might have been a potential resource in the past. जो एक्चुअल Resource थे वो पहले के टाइम पे क्या थे, पोटेंशियल Resource खुद भी थे, और वो क्या है, इसके साथ एक बहुत बड़ी ड्रॉबैक है कि ये फ्यूचर में क्या हो सकता है, ख़त्म हो सकता है।
नेक्स्ट में कहा गया entire quantity of potential resource may not be known. देखिए जो पोटेंशियल Resource होते हैं उनकी जो कितनी क्वांटिटी प्रेजेंट है ये हम लोग को कोई भी अंदाज़ा नहीं है। तो कितनी क्वांटिटी में पोटेंशियल Resource प्रेजेंट है इसके बारे में कोई भी हम लोग को नॉलेज नहीं है, लेकिन जो एक्चुअल Resource है उनकी क्वांटिटी कितनी है ये हम लोग को एक्चुअली पता है। अब पोटेंशियल Resource में एग्जांपल दिया गया जैसे यूरेनियम डिपॉजिट्स लद्दाख में है, लेकिन उसको अभी तक मतलब वो पोटेंशियल है उसको ये तो पता है कि है, लेकिन कहाँ पर है कैसे है अभी खुदाई उदाई नहीं हो रही है, तो इसलिए इसके बारे में ज़्यादा नहीं पता है, ठीक है। लेकिन एक्चुअल Resource में देखेंगे तो एयर हो गया, पेट्रोलियम हो गया, तो ये सब क्या है, एक्चुअल Resources हैं। नेक्स्ट में आते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है डिफरेंस एक और है, इसमें डिफरेंस बोला गया है यूबिकिटस Resource और लोकलाइज्ड Resource में आपको डिफरेंस बताना है। तो यूबिकिटस Resource वो होते हैं जो हर जगह पाए जाते हैं, पूरे मतलब पूरे वर्ल्ड में कहीं पे भी आप जाएंगे तो वहाँ पर यूबिकिटस Resource पाए जाएंगे। लेकिन लोकलाइज्ड Resource वो होते हैं जो हर जगह पाए नहीं जाते हैं, कुछ ही पर्टिकुलर रीजन में पाए जाएंगे या फिजिकल कंडीशंस कुछ इंपॉर्टेंट होगी उसी में ही ये पाए जाएंगे, ठीक है। Its presence is not governed by physical condition, जो फिजिकल कंडीशन होती है उस पर यूबिकिटस Resources मतलब डिपेंड नहीं करते हैं, ठीक है। फिजिकल कंडीशन को कहीं की कैसी भी हो उस पर डिपेंड नहीं करेंगे यूबिकिटस Resource. लेकिन लोकलाइज Resource जो है ये फिजिकल कंडीशन पे ही डिपेंड करते हैं, ठीक है, टेरेन पे डिपेंड करते हैं, हाइट फ्रॉम सी लेवल पे डिपेंड करते हैं, तो ये लोकलाइज्ड Resources होते हैं। यूबिकिटस Resource का एग्जांपल दिया गया, जैसे कोल डिपॉजिट्स आप देखेंगे तो हर जगह आपको कोल डिपॉजिट्स मिल जाएगी, ठीक है। इसी तरीके से लोकलाइज्ड Resource आप देखेंगे तो क्या क्या है उसका एग्जांपल, मिनरल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है explain the term resource conservation and sustainable development. तो आप लोग को Resource कंजर्वेशन बताना है क्या होता है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट बताना है क्या होता है। तो resource conservation is the concept of using resource carefully so that they do not end up quickly. मतलब Resource कंजर्वेशन का मतलब ये है कि हम लोग Resources को कुछ ऐसे यूज़ करें, केयरफुली यूज़ करें कि Resource जो है बहुत जल्दी ख़त्म ना हो जाएँ, ठीक है। Future generations also need the resources, जो भी Resources हमारे पास आज अवेलेबल हैं वो फ्यूचर जनरेशन जो हमारी आने वाली हैं उनको भी ये Resources चाहिए। लेकिन अगर हम लोग इसको बहुत तेज़ी से ऐसे ही यूज़ करते रहेंगे तो ये धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाएगा और कहीं ना कहीं फ्यूचर जनरेशन्स को Resources नहीं मिल पाएंगे, ठीक है। अब देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है वो यही कहता है कि Resources को कैसे यूज़ करना चाहिए, एक बैलेंस्ड तरीके से यूज़ करना चाहिए कि हम लोग की वो नीड्स को सेटिस्फाई तो कर सके लेकिन साथ ही साथ उसको फ्यूचर के लिए कंजर्व भी करना चाहिए। तो ऐसे डेवलपमेंट को क्या कहा जाता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहा जाता है। अब ह्यूमन बींग्स Resources कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, तो अभी हमने देखा था कोई भी Resource है, ठीक है, तो उसको ह्यूमन बीइंग क्या करता है, अपने इंटेलिजेंस यूज़ करके उसकी यूटिलिटी को बढ़ा देता है, ठीक है। और यूटिलिटी बढ़ जाएगी तो कहीं ना कहीं कोई भी छोटा सा Resource है वो बहुत ही ज़्यादा फ्रूटफुल हो जाएगा, बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो जाएगा। तो इसलिए कहीं ना कहीं ह्यूमन बीइंग Resource बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट में कहा गया write a short note on significance of time and technology in making a substance a resource. तो देखिए टाइम और टेक्नोलॉजी बहुत ज़रूरी चीज़ है किसी भी सब्सटेंस को Resource बनने के लिए, क्योंकि आप लोग जानते हैं जैसे जैसे टाइम बढ़ता है नई नई टेक्नोलॉजी आती है, और जब नई नई टेक्नोलॉजी आती है तो Resource का भी डेवलपमेंट होता है। तो वही चीज़ यहाँ पर देखिए कही गई है, with time technology develop, time के साथ क्या होता है, टेक्नोलॉजी डेवलप होती है। As the technology develop we discover new ways to make life better. और जब टेक्नोलॉजी डेवलप होती है तो क्या होता है कि हम लोग नए नए तरीके खोज लेते हैं अपना जीवन सुधारने के लिए, अपने जीवन को अच्छा बनाने के लिए। In this process certain substances, अब इस प्रोसेस में होता क्या है कि कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो पहले यूजलेस थे, जो हमारे किसी काम के नहीं थे, उनको अब हम क्या बना देते हैं, यूज़फुल बनाते हैं ऐसी टेक्नोलॉजी यूज़ करके। और इसका देखिए बहुत अच्छा एग्जांपल दिया गया हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। कभी किसी ने सोचा नहीं होगा कि वाटर से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी, लेकिन बाद में धीरे धीरे करके टेक्नोलॉजी बढ़ी और आज वाटर से आसानी से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाती है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए फाइव क्या कह रहा है, as human beings how can we ensure sustainable development. तो हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट कैसे कर सकते हैं ह्यूमन बीइंग होके, ये बताना है। तो पहली चीज़ तो ये है कि जो भी रिन्यूएबल Resources हैं उनको ही यूज़ करना चाहिए। जैसे आप पेट्रोल अगर चला रहे हो तो इलेक्ट्रिक व्हीकल चलाइए, सोलर पैनल यूज़ करिए, तो कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें जो पेट्रोलियम का यूज़ है, पेट्रोल डीजल का यूज़ है, इसको कम से कम करिए, तो कहीं ना कहीं रिन्यूएबल Resources का यूज़ होना ज़रूरी है। ठीक है, diversity of life on earth is maintain, तो इसको मेंटेन करने की कोशिश करनी चाहिए सभी को कि कोई भी अगर इकोसिस्टम है तो कोई भी इकोसिस्टम को बर्बाद नहीं करना चाहिए। जैसे मान लीजिए मरीन इकोसिस्टम है तो इतनी ज़्यादा आजकल गंदगी फैला दी गई है मरीन इकोसिस्टम में कि जो मरीन लाइफ है वो धीरे धीरे करके समाप्त हो रही है, तो ये सब चीज़ें गलत हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, damage caused by to the nature by our activities is as low as possible. मतलब कोई भी हम लोग हम लोग ऐसा काम करते हैं जो नेचर को, इन्वायरमेंट को कहीं ना कहीं डिस्ट्रॉय करता है, डैमेज करता है, तो ऐसा काम बिल्कुल या तो नहीं करना चाहिए तो बहुत ही कम मात्रा में करना चाहिए। फॉर एग्जांपल अभी हमने देखा कि अगर मान लीजिए आप जानते होंगे कि आप मान लीजिए आपके घर में कार है, ठीक है, और आपको मान लीजिए दो किलोमीटर दूर जाना है, तो आप कभी भी पैदल जाने की कोशिश नहीं करते या जो पब्लिक व्हीकल होती हैं उसको लेने की कोशिश नहीं करते। आप क्या करते हो, कार निकालते हो और सीधे निकल जाते हो जहाँ भी जाना होता है, ठीक है। अब अगर बच्चे होंगे तो वो तो नहीं करते होंगे, उनके माँ बाप करते होंगे, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं लॉन्ग आंसर्स को देखते हैं। लॉन्ग आंसर्स में देखिए क्या कहा गया है, describe how sources are resources are classified. तो Resources को क्लासीफाई कैसे किया जाता है, तो सबसे पहले क्लासीफाई किया जाता है natural resource, human made resource और ह्यूमन Resource में, ठीक है। तो नेचुरल Resource वो Resource है जिनको नेचर से डिराइव किया गया है, ठीक है, इनको मॉडिफ इनको हम लोग यूज़ करते हैं बिना मॉडिफिकेशन के, ठीक है, बिना मॉडिफिकेशन के इनको हम लोग यूज़ करते हैं नेचुरल Resource को। एग्जाम्पल ऐसे रिवर है, लेक्स है, air, soil, minerals, trees, mountains, ये सब क्या है, नेचुरल Resources है।
इसके बाद ह्यूमन मेड Resource की बात अगर करें तो ह्यूमन मेड Resource में वो Resource आ जाएगा जो हम लोग ने खुद मतलब ह्यूमन बीइंग ने डेवलप किया है और उसमें हम लोग का इंटेलिजेंस लगा है उसको डेवलप करने के लिए। जैसे व्हीकल है तो व्हीकल हम लोग को नेचर ने नहीं प्रोवाइड करी, हम लोग ने खुद उसको डेवलप किया है। बिल्डिंग्स हैं, रोड्स हैं, टेलीफोन है, तो ये सब क्या है, they are human made resource. अब ह्यूमन Resource की बात अगर करी जाए तो ह्यूमन Resource में वो सारे लोग आ जाएंगे जो कोई ना कोई काम करते हैं, जैसे टीचर हो गया, डॉक्टर हो गया, कारपेंटर्स हो गया, कॉबलर्स हो गया, ये सब क्या है, ह्यूमन Resources हैं। ठीक है, इसके बाद डेवलपमेंट के हिसाब से आप देखिए तो डेवलपमेंट की लेवल ऑफ डेवलपमेंट के हिसाब से Resources को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक एक्चुअल Resource है और दूसरा पोटेंशियल Resource है। ठीक है, एक्चुअल Resource वो है जिसकी क्वांटिटी हम लोग को नोन है, ठीक है, जो हम लोग आज करंटली यूज़ करते हैं वो एक्चुअल Resource होता है। पोटेंशियल Resource वो होता है जिसके पास पोटेंशियल तो है कि वो कहीं ना कहीं आगे चल के Resource हो जाएगा, लेकिन अभी फ़िलहाल में उसको हम लोग नहीं यूज़ कर पा रहे हैं क्योंकि हम लोग पास या तो टेक्नोलॉजी नहीं है या तो उसके बारे में ज़्यादा हम लोग को नॉलेज नहीं है। ठीक है, लेकिन आगे चल के वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो जाएगा, तो ऐसे Resource को कहा जाता है पोटेंशियल Resource. पोटेंशियल Resource का एग्जाम्पल अभी हमने देखा भी था, यूरेनियम जो डिपॉजिट्स हैं लद्दाख में, वो एक पोटेंशियल Resource का एग्जाम्पल है। ओरिजिन के हिसाब से देखा जाए तो ओरिजिन के हिसाब से जो Resources हैं उनको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, बायोटिक है और एबायोटिक है। बायोटिक जिसके पास लाइफ होती है और एबायोटिक जिसके पास लाइफ नहीं होती, जो नॉन लिविंग है। नेचुरल Resource में अगर देखेंगे तो नेचुरल Resource को फिर फर्दर डिवाइड किया गया है रिन्यूएबल Resource में और नॉन रिन्यूएबल Resource में। रिन्यूएबल Resource वो होता है जिसकी मतलब रिन्यूएबल Resource वो है जो रिन्यू होता रहता है, जैसे वाटर है तो वाटर कभी भी अर्थ पे ख़त्म नहीं होगा, हालांकि जो ग्राउंड वाटर है वो ज़रूर ख़त्म हो सकता है, लेकिन वाटर कभी भी अर्थ पे ख़त्म नहीं होगा क्योंकि ये नेचर, नेचर, नेचुरल प्रोसेस से क्या होता रहता है, फिर से बनता रहता है वाटर साइकिल से। ठीक है, without any risk of ending up they exist in unlimited quantity. तो वाटर अर्थ पे अनलिमिटेड क्वांटिटी में प्रेजेंट है। ऑन the other hand अब दूसरी बात अगर करी जाए तो नॉन रिन्यूएबल Resource वो होते हैं जिनको हम लोग को यूज़ करना, कंट्रोल करना पड़ेगा, नहीं तो ये धीरे धीरे करके क्या हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि इनको रिन्यू नहीं किया जा सकता। जैसे कोल, कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गई, तो ये सब क्या है, नॉन रिन्यूएबल Resources होते हैं। ठीक है, अब अगर विंड मिल की बात करी जाए तो विंड मिल एक नेचुरल रिन्यूएबल Resource है, पेट्रोलियम की बात करी जाए तो ये एक नॉन रिन्यूएबल Resource है। ठीक है, अब डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से देखिए बोला गया, डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से आप देखेंगे तो दो तरीके के मिलेंगे, यूबिक्विटस मिलेगा और साथ ही साथ लोकलाइज मिलेगा। यूबिक्विटस Resource वो होता है जो हर जगह पाया जाता है, लेकिन लोकलाइज Resource वो होता है जो सिर्फ कुछ ही पार्ट में पाया जाता है। तो इस तरीके से ये हमारे क्वेश्चंस थे जो पूरे चैप्टर के होते हैं कंप्लीट। तो अभी के लिए फ़िलहाल हम लोग इतना ही रखेंगे, बाकी MCQs क्वेश्चंस पहले से ही प्लेलिस्ट में लगा दिए गए हैं, नोट्स भी अब दे दे करके बनाए जा रहे हैं, उनको भी लगा दिया जाएगा। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।